कि अपने लिया तरह के लिया प्रज्न कि रए हमने यहां पे पहला फिर पंपर हुए नथा रिकर फिर पड़ाता हमने sharing Kya पर था सगे रिप्रोड़ाक्शन जिस इन falls एंड फर्टी और एसेक्सौल रिपोर्ड़क्षन के हमने बहुत साररे एक्जामपल रेख लिया था अमीब से बना दिया ता तो और अलाग अलाग ले लिए थे अपने एसेक्षियल डी पॉडक्षिन में आज अपने एसेक्षियल डी पॉडक्षिन के कुछ और इकजामपल देखेंगे क्या करेंगे ? घ्र ताप बड उन्हों थाइद है सिरा इसके हैं मत簡 है किसी पैरइंट से डाइरेक्ट इसके बुस्के बच्चे आ जा जाते हैं तो इस तरह का गली सिरा टालता है तक हुँ गाता है यह किने खालब कर और ल हमको लेंक है थोड़ा सा उभाल निकल आता है उसको काट यमीन में लगा तो है उसको काटे जमीन में लगा तो तो नहां भूब बन जाता है तो यह भूझ हो advocacy मतलब कि य데 यह कोई भी दी जैसे मालो यह फैन यह क्या है इट्स यह अभी नॉर्मन इस्ट है अभी इस्ट में क्या हुआ जो इसके अंदर साइटो प्राजम भरा हुआ है ना तो साइटो प्राजम का थोड़ा सा उभार निकल गया क्य Lay- прокislete को उभाथ निकल गया यह थोड़ा सा उभाथ निकल गया फिर इसका नूप्लियृस बीश में डिवाइड हो गया यह देखो दो पारो गए और एक नुकलियस यहीं नहीं रह जाएगा, एक नुकलियस इधर सिफ्ट कर जाएगा, एक नुकलियस इधर सिफ्ट हुआ, जब नुकलियस सिफ्ट करता है तो पता है यह पूरा साइज को अपने साइज को ऐसे पतला कर लेता है, ऐसे, जिसे वो आराम से देखो इधर चला गया, प तो यहां पर दो पैरेंट्स है क्या नहीं है एक ही पैरेंट्स ने दो अलग इस्ट बना दिया इस तरह को हम क्या बोलेंगे आज हो गया इस्ट क्लियर तो और भी कुछ इस तरह से मतलब की और अब यह तो पहले क्या हुआ बढ़ बना फिर दूसरे क्या हुआ इस लिए हम इसको क्या बोलेंगे सेक्स्वल रिपोड़क्शन क्लियर हुआ एक हो गया इस जैसे हम बात करें एक सेक्स्वल रिपोड़क्शन किसमें क्लेमाइडो मोनास यह सारे एक्जामपल है जब भी आपको बडिंग का नाम याद आए तो आपके दिमाग में रहना चाहिए कि किसकी बात कर रहे हैं निमागे याद रहना चैंट किसका इस्ट harvest में बड़्ड निकलते हैं याद रहना चाहिए फिर यह यदी बात करें हम clay my मॉनास में इसकर निकलते हैं जिसको हम बोलते है इसridge क्या बोलते हैं सफोर यह हमारा है है कि हम ऐसा कि एक यह बर्ट निकल रहे हैं इसको हम हम बोलेंगे र्ट कि इसको क्या बोलेंगे बर्ड थो याद होना चाहिए क मेड़ो मौ नस है रहए किर वह बारब करेகिसीलियम चेहां क्या निकलते हैं कि यह यह देखो यह चोटे चोटे पार्ट है यह चोटे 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 पार्ट इनको हम बोलते हैं कोनी डिया कि क्या बोलते हैं कि सुनों मेरी बात ध्यान से यदि यह एक इधार पूर तोटके इधार आ जायेगा ना माल लोग यह कि इधार न उपना is the most is the बार्डी मतलब कि इसके बॉली का कोई भी पार्ड तूटके अलग होता है तो फूरा नया का नया का बॉड़ी ही ही बना देता है तो यहार तूटके एक यह पुरी के पुरी नई बॉडी बना देता है et mal रहे हां कि म कॉणी इडिया की बाद करें पनिसली पेनिसेलियम में देखो यह चोटे चोटे टुपले हैं ना एक यह टुपला यह दुस्प्रा इसे शोटे चोटे लास्ट आता है वहमारा इस्पवज इस्पवंज में चुखद इस्पवश निकल एक नया पूराumbing अस्पवण बना देगा जिसको वोलते हैं जैंडून क्या बोलते हैं जैंडूल समय में आया हमारे कॉलेमिल मुनास इसपोर मेंटिम सीलियम कोंड्य लेडिया हाइड्रा बर्ट्स इस्पॉंज जैम्यूल फटाफट बना दो कि नेक्स ताय आई ये अभी सारे के सारे एसेक्षोल यह सब एंसी आटी के यह हैं ठीक है चलिए यह देखिए यह भी एसेक्षोल रिप्रोड़क्शन के एक्जामपल है आलू अद्रक अगयब ब्राइफिलम वाटर हैंस समझ गए तो इन समें भी मतलब फर्टिलाइजेशन नहीं होता है इनमें मतलब मेल और फीमेल नहीं होते आलू के यह जो बड़ से निकली है जो इसकी आख होती है ना इसको काटके लगा दोगे नया अलू बन जाएगा से यहां से काट दोगे तो यह पूरा पूरा न्यू बन जाएगा सबसे पहले देखो यह कहा है वैजर्टेट्व प्रोफर्गेशन मतलब क्या होता है यह बड़े प्लांट रहेंगे किसी पाप को काट के आप यदि लगा देते हो तो वह भी क्या होता है एक सैक्सेौल प्रो दिसरा है बल्वी लॉप एगेव लीव बड़ और ब्रायो फिलम ऑपसेट अब दा वाटर हैंग थिस ठीक है यह सारे के सारे इसके एक्जामपल हो गए तो आपको यहां पर ऐसे डिन डाल दीजिए कि यह वेजटेट्व प्रोपाइगेशन सिर्फ इक्जामपल लिखना है यहां पर आपको सिर्फ इक्जामपल लिखना है यह सारे के सारे एक्जामपल लिखना है अच्छा पता है इनका इनका ग्रोथ भी बहुत जल्दी होता है जैसे आलू में जितने बर्स आएंगे आप उतनी सारी आलू के पेन लगा सकते हो कि लिए हुआ तो यहां से इनका रोद भी बहुत जल्दी आता है वेदिंग कुछ और एक्जामपल की बात करें तो एक और एक्जामपल है देखो यह इसको हम बोलते हैं टेर और बेंगल मतलब की बंगाल का अकाल होता है ना टेरर हमाद यह होता है क्या है इसके बारे में कहानी सुनना बहुत तो बंगाल का अकाल क्या हुआ था कि दूसरे कंट्री से वाटर है कि सो एकोइटिक प्लेठ यह होता है देखो अकोइटिक प्लान्ट होता है जिसको हम बोलते हैं व्टर है tu xya is Syria ठीक है तो यहां भी क्या होता है यह जो बाला प्लांट ना पेंड़ होता है तो यहां इसको दूसरे country से अपने इंडिया में लाया गया था सो पीस के लिए बंगाल में किसी ने दूसरे country से इसको ले आया था कि हम बंगाल में इसको उगाएंगा जैसे घरों में फूल लगा लेते हैं तो घरों में फूल लगाने के लिए था तो जैसे मनी प्लांट पानी में क्लाइमेंट इतना अच्छा लगा कि इसका ग्रोथ बहुत ज्यादा बढ़ गया मतलब कि तुम सोचो छै महिने में पूरा लेक भी को कवर कर दे इतना ज्यादा ग्रोथ हुआ तो पूरे के पूरे तालाब में लेक भी हो वाटर हाइंथिस इसका नाम ही है फिर नाम सुना होगा इसे यह जलकुम्बि में पूरे पानी में पूरे तलाब में बहुत ज्यादा ग्रोथ हो गया देखो पानी बचाही नहीं यह देखो कहां पादिख रहे कितना कंपानी कुछा दिख्धिरा यहां पर कितना कम पानी पूरे पानी ऐसा फाइल गया तो देखने में नवे था है अरे याइज फूरा में बहुत संदर लग लाहा था नहीं कि यह दिंड पता है यह पानी से अ Adamsal ला धानी से पूरी आउटिन लेठा होशा है कि एब प्ग जब पानी से पूरी ऑक्सिजन को खीच लिया तो आपको पता है ना बंगाल में सड़ी मचली पिलपिला भात बंगाल में खाने का सबसे अच्छा सोर्सी होता है मचली तो उसी तालाब में जहां मचली थी उसी तालाब में ये ग्रोथ कर दिया अब पानी से पूरी ऑक्सिज नहीं मिलेगी क्यों जिंदर हैगा तो इसको लाया गया था सजाने के लिए लेकिन इसके चक्कर में लाखो करोड़ों अरबों का नुक्सान हो गया वहां के लोगों का खाने का सोर्स खतम हो गया जैसे अपन लोग यहां पर नौर्मली दाल चावल रोटी यह सब खाते हैं आ आप बंगाल मतलब समझ गया बंगाल का टेरिस्ट सब कुछ लूट ले गया नामी दिया गया था उसका टेरा बंगाल ठीक है कंसीडर एज टेरा बंगाल इड़ा इस फॉस्ट इंटेडूज इंडिया विकॉस आप दा ब्यूटिफिल फ्लॉवर एंड सेप आप लीफ इस मतलब देखने बहुत सुंदर लग रहा था इस बज़ें सिसको इंडिया में लाया गया था इसलिए बोलते मूं में नहीं जाना चाहिए ठीक है आओ समझ में आगा यह टेरर बंगल समझ में यह भी एसेक्शुल रिपोड़क्शन का एक्जाम्पल भूसरा ग्रोथ कर दिया न है नेक्स्ट आजाई यह अब हम बात करेंगे नया हेडिंग है हमारा देखिए हमने अभी तक पढ़ा तक है सेक्शुल रिपोड़क संका किया होता है सेक्शुल रिपोड़क्शन तो सेक्शुल परदक्शन की पहले डिपनिशन ठीच डीचिंऊ का इसेक्शार। अधिंशुल परदक्शंह गई ही रोल इस double parents produce new office spring with the help of with the help of fertilization and meiosis with the help of fertilization and meiosis sexual reproduction role in double parents produce new office spring with the help of fertilization and meiosis is called reproduction fertilization and meiosis is called sexual reproduction sexual reproduction होता है आपको मैं बता दूँ कि ये plant में भी होता है और animal में भी होता है आपको पता है sexual reproduction complete करने के लिए ये process होना बहुत जरूरी है कि छय्जिर बैर्टन हुआ आपको इस इसन उन कि ये वे अर्जों में डी होगा मिल करने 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 जरूरोभ गैमीड्स और फीमेल गैमीड्स प्लांट और अनिमल दोनों में होता है तो हम सेकेंड चैप्टर में प्लांट कबढ़ेंगे और ठर्ड चैप्टर में अनिमल कबढ़ेंगे यहां पर थोड़ा-थोड़ा इसके applications पढ़ना है अपने को clear तो अभी अपन बात करते हैं चलिए इसके पहले plant में देखते हैं तो plant में क्या क्या होता है तो देखिए plant में sexual reproduction के लिए male मतलब male और female चाहिए है ना तो plant में होगा male part इसमें भी होगा इसमें होगा female part तो plant में male वाले part को हम बोलेंगे pollen grain क्या बोलेंगे pollen grain जो कि कुछ ऐसा होता है यह होता है pollen grain है ना प्लांट में male वाला part हो गया ठीक है प्लांट में female वाले part को हम क्या बोलते होगां है Obule क्या बोलते है Hello Wealy जो कि अइसा होता है HA ं कि कुछ ऐसा होता है यह होता है Obule say wie weTINT खीन हाँ बाद करें कहांपर animals में आइनीमल में वी क्या होगा male यह वाला part और ही मेल वाला पाट होगा बातें यह टाथ हूँ मेल वाला पार्ट होगा और फीमेल वाला पार्ट होगा जो मेल में मेल वाला पार्ट होगा यह होगा टैस्टिस जहां पर क्या बनेगा इस पॉम यहां फीमेल वाला जो पार्ट होगा यह होगा ओवरी और जहां बनेगा एक इस पॉम कुछ ऐसा होता है एक कुछ ऐसा रहेगा एक कुछ ऐसा रहेगा ‫पैयर हुआ तो अब देखिए अपने को जो यह वाला पोर्षन है जो यह वाला पार्ट है ये अपने को सेस्केश् lasers है यह इंगे यह थाब होता है जब ये दोनों मिलेगे न तो एक new seed बनेगा जब ये दोनों ये दोनों मिलेंगे ये दोनों मिलेंगे तो new seed بنेगा आप से नया Pain بنेगा तो ये पूरी फ्रोसेस सेक्शूल डा क्षून्हें वन कोई अ THEY कि कुछ बोलती क्या थिर डड़ने कर नहीं है ठीक है कोई भी कोई भी डराय सीधे तिवारी सर से सिकायत कर देना कि अधिवारी सर पनी जानती हो आशिकायत कर देना वह बस सामने बाले पर गिर जाएंगे काम हो जाएंगा ठीक है एसा तुम लोग बोला थे बुराई मत करों का बता दूंबंगा जाके नीचे हां ये बोल लें थी उनका पेट निकला हुआ है रुख जाओ बेटा बोली थी ना अब बताते क्या नाम इसका का सिस ने बोला ति भारी सरका पेट निकला है सर सुनना आप बताता हो रुख जाओ वो तो मेरी अईनिमल की अगे होंगे पापा और अपामे कि निकलेगा लहरदाद कि है समझ ग Soo कि घी मेर कि लेा कि अब यह दो कर दो कम मिलेंगे जब यह यह मिलेगा और यह मिलेगा तक है किसा बोलो है अन्जळी तुम दो दो और राव ऑद है कि है र सकिभूल रही कैक निकल का हैपी अग्डशन में यहां पर छो मेल बाला होता होता तुक-टुक जब हेमेल होती ऊपता ही रिंदी क्या बोला था लाला ना तो लाला यही है ना जब देखो टुक्टुक और रिम जिम दोनों मिलेंगे मतलब कि समझ गया है कि अभी आगे आगा तो और अच्छी सिखाऊंगा बस अभी इत्ता जान लो क्लियर तो यह हो गया हमारा क्या अब यहां पर जो हमको में पढ़ना है थोड़ा सा सेक्ष्वाल रिप्रड़क्शन के दो चार कहानिया थे उनको सुन लो उसके बाद हम सीधे पढ़ेंगे इसके एवेंट्स क्लियर हुआ चलिए समझ में आ गया ना अभी यह बहुत डिटेल से आएगा अभी हम यहां गेंगे जब यह दोनों मिलेंगे तो यह बनेगा मतलब की दो मिनने से मतलब फर्टिराजेशन क्या बना निउअफष्प्रिंग दो मिलने से मतलब हैट इसमें क्या बना निउप्रिंग् कैक डाती है सेख्ष्वल रिपोड़क्शन आप भूलना नहीं चाहिए sexual reproduction, clear रहे करना एकडम से चलिए, आओ, primary sexual organ और secondary sexual organ, primary sexual organ बेटा दो होते हैं, यदि हम बात करें male वाला पार्ट और female वाला पार्ट, female वाला पार्ट होता है, इसमें क्या, androsium, क्या होता है, गाइनोसियम, और male वाला पार्ट होता है, androsium, मतलब pollen gram और ovary, clear यह देखो, यह हो गया primary sexual organ, हो गया secondary sexual organ, primary sexual organ में आता है, androsium और गाइनोसियम, secondary sexual organ में क्या आते हैं, तो secondary sexual organ में आता है, calyx और corolla, क्याता है calyx और corolla, जो कि मैंने अभी बोला कि plant का जो ग्रीन वाला पार्ट है, प्लान्ट का यह जो green वाला पार्ट है, यह calyx होता है, फिर यह जो beautiful पार्ट होता है, वो corolla होता है, और यह corolla में इतनी अच्छी पापर होती हैं, अलग अलग varieties के होते हैं, आप गुलाब का फूल देख लो, लाल कलर, प्यार की रिसानी, पीला कलर, friendship, लाल कलर वो बाला friendship, पीला कलर यह वाला friendship, ब्लैक कलर, दुस्मनी, वाइट कलर, शांती, अरे यार, सब एक्दम expert हैं मतलब, हमा, चलो, आज आई यह, अब देखो, यह तो हो गया, क्या, यह दो नो हो गया, इस सेकंडी सेक्सोल औरगन, कोई को सुन लो, यह दो नो हो गया, सेकंडी सेक्सोल औरगन, अब हम बात करेंगे, आप सब को पता है, कि जो हमेशा अंधर रहता है, चाहे आप प्लांट की बात करो, चाहे अपने घर की बात करो, कि मम्मी लोग कहा रहती है किसी किसी कंडिशन में ऐसा होता है यदि लड़का विचारा बेरोजगार तो मम्मी लोगों कमाना पड़ता है हाना तो अभी एक प्लांट आएगा पापा तरका नहीं है ठीक है हलो हाँ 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 यह सुनो यह हो गए उसके बाद अब देखी क्या हुआ मेरी बासतो सुनो यह जो गाइनोसियं है यह फिमेल बाला पार्ट नहीं तो मेल बाले पार्ट को हमने ब prop कर करें देख रहे जिसको हम बोलते हैं एंथर क्या बोलते को एंधर में देखो अंदर ये गोल-गोल होते हैं पोलेन ग्राइन क्या होते हैं हम लोग जब जाते हैं तो ऐसे टक्स किये ना जब उनको तो पोलेन अपने हाथ में चिपक जाता है कभी-कभी वह इंसेक्ट भौरा नहीं होता है तो इस मतलब इस फ्लॉबर में गया तो उस यह यहां से उड़ा और यहां चला गया सिल्फ पॉलिनेशन क्या कर दो ठीक है यह यहां से यहां से उड़ा और कहां चला गया इसके ओबरी में मतलब यह हो गया सिल्फ पॉलिनेशन हो सकता है किसी दूसरे फ्लॉबर का आया हो तो क्रोस पोलीनेशन अब जैसे यहां पर गया तो देखिए यह हमारा पॉलन ग्रैण! यह पॉलन ग्रैं यह पोलन क्रैंठ यहां से आएगा डाय्ट नहीं आता है इस्टिगम्हेटा ज़ीरे वाले पार से यह यहां पर बना रहे थे आलू गयरा याद करो तो एसेक्सूल यहां पर देखो कित्ती मेहनत करनी पड़ी समझ गए तो यह होता है हमारा जो हमारा सेक्सूल रिप्रोडक्शन में नियू आफिस प्रोड्यूश करने की जो पावर होती है वो थोड़ा सा टाइम ज्यादा रगता है जैसे देखिए आप दो प्लान पेंड ले लो एक मैंगो का ले लो एक गुलाब का पेंड ले लो पुटली को आप जमीन में लगाओगे दैन आम का पेंड आएगा गुलाब की पेंड में क्या होगा काटे कार दिये समझ गए इसी लिए एसेक्सवल वाले बेसराम होते हैं है ना इसके एक्जामपल पढ़े होगे ना एसेक्सवल प्रोडेक्शन का हो बेसराम हाँ अब हम देखेंगे थोड़ा सा फेजेज और प्लांट ग्रोथ इस चैप्टर में अपने में मेंली किसके बारे में पढ़न कि का होता है juvenile phase juvenile phase मतलब होता है adult age of animals जो एनिमल की एडल्ट की एज होती है अडल्स मतलब कि वह घ्रीम अदैंस करने के लायक हो जाए है आए कि यादा हम इंस हसको बोलेंगे मीनार्क क्या बोलेंगे मीनार्क मतलब की जब में मैं मीनार्क होता है top male में sexual सब्सक्राइब गभग होना चल्म है विए यह जो Zurल आइल होती है थो जैसे षब not First first ना अब तक द्रीमान्ट में चल्द में क्या इस्टर होता है एनर्जी खाना फूड यादि बीज में फूड इंस्टोर नहीं होगा तो आप कैसे खाओगे हूँ का फल देखे हो कि आम देखे हो आँ मैं तो खाया भी फिर ऑल सक्केहिन तो कराया जो आम का होता है अपन जो उसको खाते हैं न और दूशके रास होता है तो छो井स एनरजी भी Wiki है कि नहीं तो क्या होता है वो स्थार्च अवहzych प्रोटीन यहीं सारे चीजों होती है ना सेथी सी बात है तो जो जोगे नाईई फिंज होता है देखो मतलब उस ताइं में प्लान जवान है कि उस टाइम पर प्लांट क्या है उस टाइम पर प्लांट जवान है मतलब की फूड रिसोर्स डाइरेक्टेड एड़ दा प्रोडक्शन आप लीव इस्टेम एंड रूट फिर जुवेनाइल फेज देखो ना दिया तो है जुवेनाइल फेज पार्ट अब बजटे करने लीए फेयर ना ब्हीन भी दूट फीट करेंड फ्लॉवर कि एडिवा यूइज दुम्हरों सुवर्स डाइज वर से टोड फिसम्हरोंस एधम और फ्लॉवर की तो कहानी तोन यंदि अधे-फ्लॉवर नहीं होगा तो तो एस एकच्छ और वजाए गा तोंगी फ्लॉ होगा फर्टिलाइजेशन होगा तो चलिए अब यहां पर देखो जुवेनाइल फेस्ट कि तुम लोग नोट नहीं किया थी क्या अभी कि पीडियाप क्या पतर लाइट चली की हो जाएगा काम आई यह अपन देखते हैं जुवेनाइल फेस्ट क्या देखते हैं जुवेनाइल फेस्ट सबको पता है क्या होता है बच्चा जब तक बड़ा होता है फेस्ट शला काण सबस्क्राइगा क्यों अब्लों वढूर और उसके सेक्सोल औरगन का डबलाप होना जब फार्ड चैप्टर पढ़ाएंगे तो इसको कहीं दूसरा वर्ड बोलेंगे तक क्या बोलेंगे मिनार्क क्या बोलेंगे मिनार्क यदि हम मेल की बात करें लड़के की बात करें तो यह होता है 14-16 साल यदि हम लड़की की बात करें ही मेल की बात करें तो यह होता है 13-15 साल मतलब की लड़कों में sexual organ का डबलप होता है 14-16 साल में अब फीमेल में डबलप होता है 13-15 साल में प्लेयर हुआ अब यहां पे एक चीज और याद रखो हाँ ठीक है यह तो फिर आंगे यह थार चैप्टर में तो अपने डिटेल से देख नहीं है क्लियर उसके बाद अच्छा कुस्टन तो बता है करा किसी लड़के को लड़की बनाना है कैसे मतला मेल फीमेल बनाना बता ओ कि तूं किसी मेल को फीमेल बनाना है अब बोलो किया करते ब्रेक अब कर दो अब ने कप कर दो तो दारी कहां से छुपेंगी है अब मेकप करोगे कैसे बनाएंगे अब कुछ नोग ऐसे होते चोड़ें सीधी सीवाद कुछ मत करो आइवन जोड़ दो कि अब याज अधिकरते हो भाई आओ क्यों तो इदना बाइलोजी कि अपड़ते थोड़ा सब मैद भी पढ़ लिया करो अब यह और रपन देखते हैं नीला कुरें जी क्या देखते हैं नीला एक क्रणाटक कोई NALK में कोई worldwide करनाटक में मतलब कि बाहर सही लाया गया था नीरा कुर्या का फ्la वर एक प्लावर दोहजारीक देखने में बहुत सुन्दर था तो दोहजार यदोर को सेतंबर अक्टूबर के टाइम पर इसमें होतीड राव grate अनसी आटिम दिया इसलिए बता रहा हूं इसमें होती है फ्र्वाबरिंग कब 2006 के टाइम पर इसमें होती है फॉर इसमें क्या हुआ है जो प्लांट होते रोड के किनारे किनारे रहते हैं तो इतना फ्लॉबर देखो न तब पूरे के पूरे करनाटक की रोडों में ऐसा लगा था कि कालीन विछा हुआ है तो इसका ग्रोथ हुआ था यह और यह भी किसका था सेक्सवल रुपोडेक्शन फ्लॉबर इतने जाद के लिए 60 के लिए 500 ऐसें का होना बहुत जरूरी है मतलब की इस एट कि अि सुमाच्छा थे में कि मिनर्क मीनार के एज शुरू हो गई है मतलब हीमेल का जो सक्क्रेक्टर्स होते हैं वह यहीं सो घुता है मैंछुरेसन साइकल से घुक सायकल में क्या होता है देखिए मेंच्येशन साइकल में समझो यह हमारा क्या है नॉर्मल कि फीमेल शेक्स और गर्ण मतलब यूट्रस आप बात करिये तो यह वाला पार्ट वेजाइना है यह वाला पार्ट यूट्रस है यह वाला पार्ट हेलोपियन ट्यूब यहां पर नचु सी छोटी सी यह ओबरी क्या ह ऑबरी अब्ली में एक डबल अफ होगा देखे पीला करा का चोटा सा ओब्ली में एक डबल अफ होगा और वेमें लोटा है उठ्रांसजम कितने दिन को और कि 28 का होता है कितने दिन इवरोग अलबार को अब यहां पर देखे ओगुलेशन हुआ मतलब की चौदामे दिन में हुआ ओगुलेशन अभी यह हम डिटेल से पढ़ेंगे चौदामे दिन में क्या हुआ ओगुलेशन और एग यहां से कहां चला गया देखो यहां पर यह एक चला गया यहां पर अब यदि एग मतलब यहा नहीं आएंगे लेकिन यदि एक का फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ तो फिर इस दिन में पीरियड आ जाएंगे मतलब एक दो तीन चार दिन लगभग यह चार दिन क्या चलेंगे मैंचुरेशन साइकल मतलब जिसको हम बोलते हैं ब्लीडिंग फिस क्या बोलते हैं ब्लीडिंग फिस लेकिन यहां पर उसी टाइम पर इस पॉम आ गया यहां पर फर्टिलाजेशन हो जाएक और नाइन मंद बाद हैपी गोंगराचुलेशन आज पता है कॉंगराचुलेशन उसी दिन हो जाता है जब पीरियड नहीं आता है नाइन मंदबाद मिठाई वितरण होता है समझ गए आजाओ हाँ हाँ ठीक है मैंचुलेशन फेज फॉलिकल प्लेज ओविलेशन फेज यह सब बहुत डिटेल से थार चैप्टर में पढ़ेंगे मैं को बोला इस चैप्टर में थोड़ी थोड़ी मज़े सब के बारे में थीक है ज्यादा कुछ नहीं है आईए नेक्स्ट हाँ यही आपक अब यहां से दिमाग में जोड देना है और याद करना है कि ठीक है कि पहले साधी कि पिर रात कि फिर पार्टी है हाँ वही मतलब पार्टी वह भंडारा वाला होता है ना अब आजाओ अपने बात करें सबसे पहले जो इवेंट्स और सेक्सोल रिप्रोडक्शन होता है इसमें क्या होता है सबसे पहले प्री फर्टिलाइजेशन क्या होता है फिर होता है फिर होता है पोस्ट फर्टिलाइजेशन मेरी बा नमबर तीन, फिर इसके अंदर हेडिंग बनाना है गैमेटोजनेसिस, क्या बनाना है गैमेटोजनेसिस और गैमीट ट्रांसपर, फिर बनाना है फर्टिलाइजेशन में एक्स्टर्नल और इंटर्नल, फिर बनाना है जाइगोड फर्मेशन और इम्प्रियोग जेनेसिस, आग ज्यादा लगेगा step by step समझना पड़ेगा कि लिए तो देखो यहां क्या होगा प्रिफर्टिलाइजेशन प्रिफर्टिलाइजेशन में गैमीट बनेंगे और यहां गैमीट का ट्रांसफर होगा गैमीट कौन से बनेंगे पॉलन गैन और ओबम यह ओब्यूल इस्परम और ए ट्यूबली रख्टी रेटाटेस्टिस वास डिफ्रेंसिया एपटेड़ामीज वास डिफ्रेंसिया से माइनल वसाइकर एसीनस कॉमन डेक्ट आप पेनायल यूरत्रा वेजाइना सर्विक्स योट्रस फैलोपेंट्यूब एमपुला यह होगा हुमन में हना अपन देखें टेूमें वाले पार्ट में और यह में एंसान में अपन संहोता है मिया समें यह खा नियुए मेर्ट विफेंट्यूब ड़ार सपहित इंसां मतलब जैसे इंसां मतलब है इसको हम बोलेंगे क्या जाइगोड क्या बोलेंगे जाइगोड बनने के बाद अब वह बड़ा होगा डबलब होगा तो इंब्रियो जेनेसिस समझ गये ना ठीक है तो गयमेटोजनेसिस गयमीट ट्रांसपर फार्टिलाइजेशन जाइगोड फार्मेशन और मतलब आप पता है एक दो तीन चार पांच हेडिंग बनाओगे पांच माक्स मिल जाएंगे आराम से एक्जाम में क्लियर हुआ आए आप यह अब यहपक्त देख रहा है रिफ nerd일 एशां पिवी फ्रेट बनेंगे क्या बनेंगे है सब्सक्राइब आप यहां बैंदेरेंगे लini करत करेंगे पह를 प्लांट का है मैं इस इसकी बात करेंगे प्लांट का तो प्लांट में हम बात कर रहा है पहले मेल्ग अश्त की फिर बात कर गए है थी मेल गैमीट्स की मेल गैमीट्स को हम बोलेंगे माइक्रो इस्पोरो जेनेसिस इसको बोलेंगे मेगा इस्पोरो जेनेसिस माइक्रो इस्पोरो जेनेसिस में क्या बनेगा एक या ओ वं bye सब्सक्राइ में अमेट बनेगा दौन्इगा ओवू दोनों का मैं डाइग्राम बना चुका हूं तो यह viendo formation किस पहुक्त enough टांड अब यदी हम बात करें गैमीट फॉरमेशन अनिमर the गैमीट ओर में सन किसमें इनिमल में हम बात कर रहे हैं हमक्ति डर यहां पे ऎर्मन में क्या होगा देखो अच सेब रहें मेल गैम स्थ और तो six जो मेल गें मीट्स होंगे एक तो मेल आइप में के बने दर्फो इस पौरोजेनेसिस क्या होगा इसपौरोर जैसिस पौराठ वू में क्या बनेगा स्पर्म इस परमियोजेनेसिस वह एक ही है सेमी है दोनों चीज़े इस पर मेटो जनेसिस ना हा एक ही है ना इस पर मेटो जनेसिस में बनेगा क्या स्पॉम यहां पर बनेगा आपका उजनेसिस उजनेसिस में क्या बनेगा एक समझ गए तो क्या हो गया हमारा पहला बाला हो गया गैमीट फॉर्मेशन क्या हो गया पहला बाला गैमीट फॉर्मेशन यहां पर यह आपके गैमीट बन गए अब दूसरा बाला था गैमीट ट्रांसफर अब दूसरा कह रहा है का गैमिट ट्रांसफर तो आई यह आप देखो यहां पर कुछ लिखा हुआ हुआ अब लाहर्मोन एंड स्ट्रेक्श्राल चेंज डिजन लिए डिवलप ओफ्लॉबर मतलब की फ्लॉबर में कुछ चेंजिंग आती है पहले दो इस तार्टि में फ्लॉबर जब बच्चा रहता तो ऐसा रहता है कि फिर फिर उसके बच्चे फिर फिर फल यह होता है न ठीक है तो इन फ्लॉबर दर वर्ड्स फ्लॉबर आज़र यह यह सारे पॉइंट तुम लोग प्रिफार्टिलाइजेशन बाले में लिख देना यह फ्लॉबर का डबलाब फॉर्म हो गया इसमें आपको एंडोसियम एंडोस इसब छोड़ेना आप सिप्ब लिखना ओरी में फिरीटेलाइजेसं पवर्म सिप्ब यॉधल थेयरी लिखना है आपने क्लियेगा अब फिर फिर दिया दिया अपना क्या वहोगा यह थी पर यहां पर मैंने दे दिया था पहले बाल में क्या था all the events of sexual reproduction that take place before the fusion of gametes are included the category two main pre-fertilization event gametogenesis formation of gametes and the gamete transfer pre-wale में होगा fertilization बाले में दोनों का fusion होगा क्या होगा दोनों का fusion तो जैसे मालों दोनों का fusion अभी मैं बताता हूँ fertilization कैसा होगा the process of fusion of male gametes with the female gametes is called the fertilization yassin gammy it's real formation of the deployed zygote ये सुनों कैसे जैसे मालों ये तुक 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 ये है रिम्जिम ये तुक तुक का ठीक है अब इन दोनों में क्या होगा देखो तुक तुक के पास and इसके पास and इसका क्या है इसका इन क्या है एक है अब तुक तुक और इम्जिम पहले नाइंध क्लास में थे जो मैं बार बार बताता हूं पहले कहां थे नाइंध क्लास मतलब मिनार्ख नाइंध क्लास मतलब मिनार्ख फिर इन में क्या हूई क्या है थीक है पहले इनकी आखे मिली फिर यह मिले ठीक है जब यह मिले तो इसी प्रोसेश को बोलेंगे क्या फर्टिलाइजेशन है क्या बोलेंगे र्टिलाइजers čय अप फर्टिलाइजेशन के बाद इन दोने में हो जाएगा to and मतलब की सब्सक्राइब पी ठीक है मतलब गॉंग्राइशलेशन ऐसा तो यह वाला प्रोसेस होगा क्या फर्टिलाइशेशन अब पोस्ट फर्टिलाइशेशन पता है है बड़ा हो जाएगा यह पेट है हां यह यह बड़ा हो गया यह हैपी है कि है पी ही एह कुछ में मतलब समझ गए ना ऐसा हां लड़ों को भी रहते हैं ठीक है अब यह यह हो गया पोस्ट फर्टिलाइशेशन बाला पार्ट पोस्ट फर्टिलाइशेशन में क्या होगा डूरिंग डा सेक्शुल रिप्रोड़क्शन दा इवेंट विस टेक प्लेस दा फॉर्मेशन टॉरुलआ कर लड़ फर्टिलाइशेशन समझ गए ना चले टांट यहां इसके बाद इसका डॉबलमेंट। पोस्ट फर्टिलाइजेशन आज आईए पोस्ट फर्टिलाइजेशन पहला क्या बनेगा जाइगोड हाना ठका डाले पहला बनेगा जाइगोड जाइगोड क्या होता है समझ गए बता हूँ अभी तो पता है जाइगोड क्या होगा इंप्रियोजनेसिस क्या होगा बच्चे का डबल अप होना क्यों होगा इंप्रियोजनेसिस जाइगोड का मतलब की सुनों ऐसा हाना मम्मी का पेट अब यह टू यह नहीं है यहां पर टू यह नाइन मंद्ट तो सेवन डेज में कॉंगर्टुलेशन हाँ यह हैप्टी अब यह पता है इसके सारे के सारे और गन डबल अप होंगे हां तो वह होगा इंप्रियोजनेसिस पर यह ना इट इस दा प्रोसेस ऑफ डबलप्मेंट ऑफ दा इंप्रियो फ्रॉम दी जाइगोड जाइगोड से इंप्रियोग का डबल अफ होना यह जाइगोड है कि जाइगोर से इंब्रियों का डबलफ होना जाइगोर अंडर अंडर गो से डिवीजन से डिफ्रेंसियर्शन पता ही है छोटा सा है यदी तो बड़ा कैसा होगा और अरे जब बच्चा चोटा सा पेट में रहता है ना प्ला उसमें नहीं पाता रहता कि दो-चार दिन का तो साच है पैर है पेठा कुछ पता नहीं रहता है फिस जैसे जैसे बच्चा सीधे एक महिना लो ना एक महिना डेड़ महिना दो महिने बाद तीन मन्य चार महिने बाद बच्चों के सिल जो है डिवाइड हो के डिफरेंसियेट हो जाती है कि यह नाग बनाएगा यह पेड़ देते हैं बीबी पैरा जो बच्चा पाइदा करते हैं अन्डे जैसे मालो मुर्गी बच्चे देती है हां अन्डे देती है कि मुर्गी कि क्या होगा समझ गये गाए समझ गये यह हो जाएंगे जाइगो डवलप इन्टू यंग वन इंसाइड दा बोडी और दी फीमेल और गेनिसम यह अपना पोस्ट फर्टिलाजेशन चलिए यह समझ कहना अब देखो तुमको मतलब सेक्श्वल प्रोडक्शन के इवेंट्स में यह सारे गैमी ट्रांसपर फर्टिलाजेशन जाइगोड का बनना और डबल अपोना याद रह जाएंगे न सारे यही आपके एक्जाम में आएगा अब कुछ जो गैमीट्स होते हैं तो किसी-किसी में पता है क्या होता है होगो गैमीट्स मतलब मेल और फीमेल एक्दम सेम कि मैले और हम इसको बोलते हैं होमोगैमीट्स यह होता है ऐले मारे माई यह होता है फिर हेट्ट्स या हम इसओं ह कर दो होता है taking इसलिए होंदमेल और फीमिल प्रू लॉजिकली मिला यदि मेल और फ्मेल एकदम सेम है तो उसको बोलते हो महें होट एक हूं की होता है मेल और फ्मेल अलाग अलाग हो देखिए न Tamam मेल गाइमी्ट्स आलेकिन मार्फो लॉजिकर डिफ्रेंट अपी अपियरलाण्स मतलब कि देखे एक एक छोट है कि समेल यह फ्मेल माइ है यह मेल है तो आप देखिए इस डाइग्राम को देखिए आप इस डाइग्राम को देखिए और इन दोनों को देखिए इन दोनों का सरीर सेम है इन दोनों का अलग-अलग है कि यदि सेम होता है तो हम उसको क्या बोलते हैं होमो अलग-अलग होता है तो समझ गए